YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
नमस्कार, मैं हूँ दीपशिखा भारद्वाज और आप देख रहे हैं Khabrain Abhi Tak. यह है हमारा खास कार्यक्रम भाग्य चक्र, जहाँ पर हम आपको बताते हैं कि राशि के अनुसार आपका आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि, आगे बढ़ने के मौके आज आपको मिल सकते हैं। गोचर कुंडली के पांचवें भाव में चंद्रमा होने से फायदा होगा। रोजमर्रा के काम समय पर पूरे हो जाएंगे। वर्क प्लेस पर भी मदद मिल सकती है। कोई राज की बात भी आज आपको पता चल सकती है। जो भी काम करेंगे उससे आपको कुछ ना कुछ फायदा तो जरूर होगा ही होगा। धन लाभ हो सकता है। आप जिस ऑर्गेनाइजेशन या डिपार्टमेंट में काम करते हैं वहां कोई बदलाव ना होने के योग बन रहे हैं। नए काम पर नए व्यक्ति का सकारात्मक असर आपके रूटीन पर पड़ सकता है। घूमने फिरने के लिए समय अच्छा है। कुछ नया करने और आगे बढ़ने के लिए खुद को समय दें। वृषभ राशि, स्थितियों में थोड़े बदलाव आ सकते हैं। साथ काम करने वालों से मदद मिलेगी। आगे बढ़ने की कोशिश करें। जिन चुनौतियों का सामना कर रहे हैं आपको उनके बारे में कोई नई बात भी समझ आ सकती है। आपके साथ कुछ ना कुछ अच्छा होगा। कोई खास बात भी आज आपको सीखने को मिलेगी। नौकरी और बिजनेस में बदलाव का मन बनेगा। माता का सहयोग भी मिलेगा। मिथुन राशि, आपकी परफॉर्मेंस अच्छी हो सकती है और आसपास के लोग आपसे प्रभावित होंगे। पुरानी टेंशन खत्म होगी। चंद्रमा गोचर कुंडली के पराक्रम भाव में बैठकर भाग्य भाव को देख रहा है, जिसे किस्मत के साथ मिलेगा और फायदा भी जरूर होगा। खुद पर ध्यान देंगे। आज आप अपने काम में सकारात्मक बदलाव करने में कामयाब रहेंगे। खुद के लिए खरीदारी भी हो सकती है। आज मिथुन राशि के लोग सक्रिय रहेंगे। दोस्तों और भाइयों से अचानक सहयोग मिल सकता है। दोस्तों के साथ हंसी मजाक होगा। नई योजनाएं भी बन सकती है। भागीदारी में आपके द्वारा लिए गए फैसले फायदेमंद होंगे। कर्क राशि, दोस्तों और परिवार वालों से सहयोग मिलेगा। रुका हुआ पैसा भी मिल सकता है। बुद्धि और मीठी वाणी से आप आसपास वालों का दिल जीत लेंगे। दुश्मनों पर जीत मिलेगी। आज आप सही समय पर सही जगह मौजूद रहेंगे, इससे आपको ही फायदा होगा। किसी खास काम में पूरी ताकत से जुट जाएंगे और खुद को साबित करके दिखा देंगे। कोई अच्छी खबर आज आपको मिल सकती है। बेरोजगार लोगों के लिए दिन अच्छा है। नौकरी चाहिए तो नौकरी भी मिल जाएगी।
सिंह राशि, खास काम पहले निपटा लें, उलझे हुए मामले निपट जाएँगे। चंद्रमा आपकी ही राशि में होने से शुभ है। ज्यादातर मामलों में आपके लिए दिन अच्छा रहेगा। कुछ घटनाएँ या काम ऐसे होंगे जिनसे आपको बड़ा फायदा हो सकता है। चंद्रमा के प्रभाव से आपके लिए दिन अच्छा रहेगा। व्यवहार कुशलता और सहन शक्ति से आपको काम लेना होगा। चीजें सुलझ जाएँगी और आपके सामने आ सकती हैं। अचानक धन लाभ होने के भी योग बन रहे हैं। रुका हुआ पैसा मिलने की संभावना है। कन्या राशि, पार्टनर से सुख मिलेगा। अधिकारी आपसे खुश हो सकते हैं। आपकी महत्वाकांक्षा चरम पर रहेगी। बिजनेस या कार्यक्षेत्र संबंधित यात्रा होने के योग बन रहे हैं। जितना काम करते जाएँगे उतना ही नया सीखते जाएँगे। कुछ लोग आपकी मेहनत से इंप्रेस भी हो सकते हैं। किसी चिंता से भी आपको मुक्ति मिल सकती है। दूर स्थान के लोगों से आपके संबंध अच्छे रहेंगे। गोचर कुंडली के सितारे अच्छे हैं। अगर तुला राशि की बात की जाए, निवेश के जो विकल्प या उपाय आप सोच रहे हैं वे महत्वपूर्ण हैं। आप जो भी सोचेंगे उसमें आपको सफलता मिल सकती है। किए गए कामों पर पूरा परिणाम आपको मिल सकता है। सही समय पर निवेश करें, साझेदार से भी फायदा होगा। जमीन जायदाद का कोई भी काम आज निपट सकता है। ऑफिस या बिजनेस की कई पहल करने का समय है। करियर और सामाजिक क्षेत्र में प्रगति हो सकती है। आगे बढ़ने का कोई अच्छा मौका मिल सकता है। प्रॉपर्टी से फायदा हो सकता है। पारिवारिक समस्याओं का समाधान भी होगा। कानूनी मामले भी निपट जाएँगे। वृश्चिक राशि, चंद्रमा गोचर कुंडली के दसवें भाग में रहेगा। इससे आपको धन लाभ हो सकता है। जिन लोगों से आपको पैसे लेने हैं उनसे वसूली भी कर सकते हैं। सोचे हुए पुराने काम आज शुरू हो सकते हैं। आपके लिए दिन अच्छा है। किसी तरह के निवेश की योजना भी आज बन सकती है। आज आप बिल देनदारियाँ चुका देंगे। कार्यक्षेत्र या ऑफिस से जुड़ी योजनाएँ पूरी हो सकती हैं। ऑफिस और बिजनेस में आपके फैसले बड़ा फायदा देंगे। धनु राशि, अचानक कोई अच्छी खबर या आइडिया आपको मिल सकता है। लोगों का ध्यान आप पर रहेगा। चंद्रमा गोचर कुंडली के किस्मत से घर में होगा, जिसके प्रभाव से आपके ज्यादातर काम पूरे हो सकते हैं। पुराने दोस्त या किसी चाहने वाले से मुलाकात हो सकती है। कुछ ऐसी बातें या चीजें आपके सामने आएँगी या आपको आने वाले दिनों में बड़ा फायदा दे सकती हैं। किसी के साथ अनबन हो रही है तो आपकी सुलह हो सकती है। कोई बीमारी थी तो वो भी आज ठीक हो सकती है। आपको किस्मत का साथ मिल सकता है और रुका हुआ पैसा भी। जिस प्लानिंग पर काफी दिनों से विचार चल रहा है, जैसे शुरू करें तो फायदा भी होगा। मकर राशि, कहीं से आपको कुछ निवेश की सलाह मिल सकती है। अपनी प्लानिंग गुप्त रखेंगे तो आप सफल भी हो जाएँगे। आपके सोचे हुए ज्यादातर काम भी आज पूरे हो सकते हैं। सोच समझ कर निवेश करेंगे। आज आप ज्यादा सोच विचार कर कुछ ऐसे काम करेंगे जिससे नुकसान से बच जाएँगे।
कुंभ राशि, गोचर कुंडली के सातवें भाव में चंद्रमा होने से डेली रूटीन के कामों से धन लाभ और फायदा हो सकता है। किस्मत का साथ आपको मिलेगा। कई सवालों के जवाब भी मिल सकते हैं। कंफ्यूजन की स्थिति खत्म होगी। किसी बात पर मायूस होने की जरूरत नहीं है। महत्वपूर्ण काम भी निपट जाएंगे जो आपको बड़ा फायदा देंगे। किसी अधूरे काम को पूरा करने के बाद आपको फायदा हो सकता है। मीन राशि, प्रॉपर्टी के कामों से धन लाभ होने से योग बन रहे हैं। बैंकिंग सेक्टर से जुड़े लोगों के लिए दिन अच्छा है। आप पूरे जोश में रहेंगे और साथ ही अपनी बुद्धि का भी उपयोग करेंगे। आपके लिए दिन अच्छा है। धैर्य से काम लेना होगा। नकारात्मक विचारों और ऐसे ही माहौल से दूर रहने की कोशिश करें। दिन भर पैसों के ही बारे में सोचते रहेंगे। दोस्तों के साथ समय बीतेगा। मनपसंद भोजन भी मिल सकता है। अविवाहित लोगों को प्रेम प्रस्ताव मिल सकते हैं। bhagya chaker के राशिफल में फिलहाल के लिए इतना ही। इसी के साथ रुकते हैं एक ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद हम आपको त्रिलोकपुर के सुगम्य आरती के दर्शन कराएंगे।